इसके अंतरगत कम से कम दस कुंटल आप भूसा अच्छा भूसा ले ले और उसे दो दिन फुलाएं फुलाने का मतलब है जैसा आप देख रहे हैं इसमें पानी दे करके खुब बढ़ियासा मुलायम करें इसमें कहीं भी सूखा नहीं करना है इसको प्रके नीचे का उपर कर दी नीचे का उपर अभी पहले कोड़िये इस तत पस्याद तीन कुंटल मुर्गी का खाद और दो कुंटल चोकर इसके अलावा जिप्सम 30 किलो और यूरिया 25 किलो ये सारे इंग्रेडियन्स मिला करके अच्छी तरह मिला करके हम इसका थोक बनाते हैं फड़ा फड़ चुने इसको जो लेते हैं यहां देखिए इसको इस तरह से यह मतलब एक पहटा करके यह मतलब देशी भासा में हां हां चलिए एक जो कर रहे हैं हां चलिए यहां लाकर के यह देखिए कर रहें बड़ा अच्छा सा आप उधर कर लो उस साइड में मतलब इसने अंदास से करिए ने कि यह पूरा का पूरा जो है आपका हो जाए थोड़ा सा रहे नजबी एक दम बढ़िया सा देखिए एक दम मिला दीजिए समझ रहे ना इसको मिलाईए एक दम एक दम अच्छा सा मिला जो कोई से नहीं एक मिन टुकिए यहां देखिए ज इस तरह से नहीं करते जाए यह तो अच्छा सा मिलेगा जल्दी नहीं आधा घंटा में हो जाएगा मालक भी एक टुक्त करते चार इनकम क मिलाए यह तो हृँ झालि गहां यहांच्छाdoes जलिए बढ़ ś技 वर्वा जबो का दच्विस अचम प्रैप भो ज 누ाईना झाल झाल